Hello guys, welcome back my YouTube channel. आप देख रहे हैं Rabbani farming, मैं Rabbani एग्रीकल्चरिस्ट। आज हम बात करने वाले हैं जो हमारे गन्ने में Top borer लगी होती है उसको कैसे कंट्रोल करें, उसका ट्रीटमेंट क्या रहे और कॉस्ट भी कम आए और आसानी से कंट्रोल भी हो जाए। तो चलिए बात कर लेते हैं। सबसे पहले jashn super, जो टाटा रिलीज कंपनी बनाती है। बात करें इसके अंदर टेक्निकल बारे में, प्रोनोफोस 40% प्लस साइपरमेथ्रिन 4% इसी फॉर्म में होता है। बात करें डोज के बारे में तो ये आपको 500 ml पर एकड़ के हिसाब से यूज़ करना है, जो 700 के समथिंग आपको मार्केट में कहीं भी आसानी से मिल जाएगा। ये 100 ml, 100 ml, 250 ml, 500 ml, 1 litre की पैकिंग आती है। ये स्टेम बोरर हो या Top borer हो, Top borer बहुत बेहतर रिजल्ट देती है, पत्ता लपेट हो, आसानी से कंट्रोल कर लेती है। आप धान, गन्ना, गेहूँ, मक्का, हरी सब्जी वाली फसल में यूज़ नहीं कर सकते, लेकिन चारे वाली फसल में आप यूज़ कर सकते हैं। दूसरा हमें जो लेना है इलेक्ट, जो JU agri science company बनाती है। बात करें टेक्निकल के बारे में, कार्डब हाइड्रोक्लोराइड 75% SG form में आता है। बहुत हैवी insecticide है। पहले बताया हमने jashn super, जिसके अंदर प्रोनोफोस प्लस साइपरमेथिन था, और ये बता रहे हैं हम कार्डब हाइड्रोक्लोराइड 75% SG form में आता है। आप जब गन्ने में यूज़ करेंगे तो 200 ग्राम पर एकड़ में आपको यूज़ करना है, जो 200 से 250 लीटर हमें पानी में स्प्रे करना है। अदर फसल में अगर आप खाली इलेक्ट्रिक यूज़ कर रहे हैं तो आपको ये 100 से 150 ग्राम एकड़ में लेना है। बात करें पैकिंग के बारे में, 50 ग्राम, 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम और 1 किलो की पैकिंग इसकी आती है। आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। बात करें प्राइस के बारे में, 100 ग्राम आपको 300 रुपये के समथिंग आपको मार्केट में मिल जाएगा। Top borer, leaf borer, stem borer, या कोई सी इल्ली लगी हो, आपकी टॉप की सुंडी लगी हो, या आपके पत्ता लपेट सुंडी लगी हो, या गोफ के अंदर खाती हुई जैसे इल्ली नीचे को चली जाती है, सुंडी नीचे को चली जाती है, कोई सी भी लगी हो उसको भी आसानी से कंट्रोल कर लेता है। जितने सेकंड पेस्ट रहते हैं उनको भी कंट्रोल कर लेता है। तीसरी हमें जो चीज़ लेनी है वो लेनी है कैरिसर, 35% में आता है, 35 OFS के नाम से आता है। बात करें टेक्निकल के बारे में, इसके अंदर थाइमोजम 30% FX form में आता है। जो FX लाल कलर का जो गाढ़ा फॉर्म निकलता है, बहुत अच्छा insecticide है। जब आप यूज़ करेंगे तो बहुत बेहतर रिजल्ट मिलेगा। ये आप जब गन्ने में यूज़ करेंगे तो 500 ml पर एकड़ का यूज़ किया जाएगा। अगर आप अदर फसल में यूज़ करेंगे तो आपको ये 250 ml पर एकड़ का यूज़ किया जाएगा। अगर बात करें इसके प्राइस के बारे में तो आपको ये 250 ml 300 रुपये के समथिंग आसानी से कहीं भी मिल जाएगा। 100 ml, 500 ml, 250 ml, 1 litre की पैकिंग ये आती है। ये हमने तीन चीज़ें आपको बताई, jashn super और इलेक्ट, और तीसरा आपको बताया कैरिसर। कैरिसर जो रहता है थाइमोजम FX form में रहता है। ये माहू, भुनका, टिड्डा, मच्छर को सबको कंट्रोल कर लेता है। जो हमारी इल्ली जब बनती हैं, पहले लार्वा बनता है, एक्स बनते हैं, फिर लार्वा बनता है, एडल्ट होते हैं, तो उनको ये उसी स्टेज में कंट्रोल कर लेता है। जो FX रहता है हमारा उस स्टेज में कंट्रोल कर लेता है। जैसे हमारा लार्वा बनता है उस स्टेज में भी काम करता है, या हमारे एक्स बनते हैं, जो इल्लियों के एक्स बनते हैं उस स्टेज में भी ये काम करता है, और या इल्ली बन जाती है तब भी ये काम कर लेता है, जो एडल्ट बन जाते हैं। तो इसलिए हमें FX ज़रूर लगाना है। तो हमें हमने बताई तीन चीज़ें, तीन insecticide जब एक साथ मिलाकर आप यूज़ करेंगे तो बहुत ही बेहतर रिजल्ट मिलेगा। किसी भी स्टेज पर प्रयोग कर सकते हैं और बहुत ही बेहतर रिजल्ट पा सकते हैं। हमने कुछ अपने किसान साथियों को जानकारी दी। अगर ये जानकारी हमारे किसान साथियों को अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.